अध्याए चार और क्या देखता हूँ कि एक सिहासन स्वर्ग मे धरा है और उस सिहासन पर कोई बैठा है और जो उस पर बैठा है वो यशब और मानिक सा दिखाई पड़ता है और उस सिहासन के चारों और मरकत सा एक मेग धनुष दिखाई देता है और उस सिहासन के चारों और चौबीस सिहा और इन सिहासनों पर 24 प्राची श्वीत वस्त्र पहने हुए बैठे हैं और उनके सिरों पर सुने की मुकट है और उस सिहासन में से बिजलियां और कर्चन निकलते हैं और सिहासन के सामने आग के साथ टीपक जल रहे हैं ये परमेश्वर की साथ आत्माए हैं और उस सिहासन के सामने मानों बिल्लौर के समान काच कासा समुद्र है और सिहासन के बीच में और सिहासन के चारों ओर चार पराणी हैं जिनके आगे पीछे आखे ही आखे हैं पहला पराणी सिह के समान है और दूसरा पराणी बचडी के समान है तीसरा पराणी का मुँँ मनुश्य कासा है और चाथा पराणी ऊरते हुए उकाब के समान है और चारों पराणी के चै चै पंक हैं और चारों ओर और भीतर आखे ही आखे हैं और वे रात दिन बिना विश्राम लिए ये कहते रहते हैं के पवेत्र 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 प्रभू परमेश्वर सर्व शक्तिमान जो था और जो है और जो आने वाला है और जब वे प्राणी उसकी जो सिहासन पर बैठा है और जो युगान युग जीवता है महिमा और आदर और धन्यवाद करेंगे तब चौविसों प्राचीन सिहासन पर बैठने वाले के सामने फिर पड़ेंगे और उसे जो युगावनु युग जीवता है प्रणाम करेंगे और अपने अपने मुकुर्ष से हासन के सामने ये कहते हुए डाल देंगे कि हे हमारे प्रभू और परमेशु तू ही महिमाद और आदर और सामर के योग है क्योंकि तू ही ने सब वस्तों सरजी और वे तेरी ही इच्छा से थी और सरजी गई